नमस्कार दोस्तों सो कैसे हैं आप सब सो गाइज मैं आरतीत उमर फिर से स्वागत करती हूँ आप सबी का हमारे यूटूब चैनल में सो गाइज आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुती खूपसूरत स्टोरी आज हम आपको बताएंगे एक टिक टोक स्टार विनोध भट की लाइफ के वारे में और साथी इनकी लाइफ से जुड़ी हर छोटी से बड़ी बातों के बारे में आई होप आप सभी को विनोध भट की लाइफ स्टोरी पसंद आए तो गाइज बने रहे हमारे वीडियो के साथ एंड तक और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी बेल आइकोन को प्रेस करें ताकि हमारी नियू अप्डेट का नोटिफिकेशन आसानी से आप तक पहुंच सके सो गाइज नो टाइम वेस्ट एंड स्टार्ट नाओ सो गाइज विनोध का फोल नेम विनोध भट है और निकनेम विनोध है इन्हें प्यार से विनू भी बुलाते हैं इनका जर्म 3 जून 2000 को लुद्याना प प्लीट की है और ये फिलाल एक कॉलेज इस्टूडेंट है सो गाइज चलिए बात करते हैं इनके करियर के बारे में तो इन्होंने अपनी करियर की सुरूबत म्यूजिकली टिक टॉक से की थी इन्हें टिक टॉक पर सुरू से ही बहुत पसंद किया जा रहा था गाइज बा सो गाइज टिक टॉक बैन होने के बाद इन्हें थोड़ा बुरा जरूर लगा फिर इन्होंने एमेक्स टकाटक को रेल्स पर वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया गाइज यहां इन्हें बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी मिल रहा है और बहुत प्यार भी मिल रहा है तो गाइज बात करते हैं इनके एमेक्स टकाटक को रेल्स पर फैम फोलोवर्स की तो गाइज एमेक्स टकाटक पर इनके 1.8 मिलियन फोलोवर्स हैं और रेल्स पर इनके 266 के फोलोवर्स हैं और साथी गाइज यह एक यूटूबर भी है जहां यह विलोक्स वीडियो अपलोड करते रहते हैं यहाँ इनकी 11.7 के सब्सक्राइबर्स हैं और गाइज साथ ही बता दें के ये जिमनेस्टिक स्टेंड के लिए सम्मानित भी किये जा चुके हैं इन्हें बहुत सारे मेडल्स भी मिल चुके हैं गाइज बात करें इनकी फैमिली के बारे में तो हमारी जानकारी के अनुसार इनकी फैमिली में मॉम डैट और इनकी दो सिस्टर हैं गाइज इनकी बड़ी सिस्टर की शादी भी हो चुकी है और गाइज इनकी दूसरी सिस्टर और मॉम के साथ ये वीडियोज में भी नजर आ एक्टर आमिर खान है और फेवरेट सिंगर नेहा ककर है फेवरेट डांसर इनकी रागव जुयाल है इनका फेवरेट प्ले सिमला हिमाचल परदेश है गाइस चलिए बात करते हैं इनके फिजिकल स्टेटस के बारे में तो इनकी हाइट लगबग 5 फिट 8 इंचेस है बोडी बेट लग इंडियन और रिलिजन इनका हिंदू है सो गाइस कैसी लगी विनोध भट की लाइफ इस्टोरी आई होप आप सभी को पसंद आएगी सो गाइस पसंद आए तो प्लीज वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि कैसा लगी क्या नाम था उन्या में मैं सिर्फ दोई लोगों को हैंसम लगता हूं एक मेरी मम्मी को दूसरा कपड़े वेचने वाले हो भाई ये कपड़ा तो